हाई एवरीवन, आपका क्वेश्चन है paristhitik anukarm kya hai, इसके विभिन्न चरणों को लिखिए। ठीक है, तो paristhitik anukarm की बात कर ले तो विकासशील विकासशील पारिस्थितिक तंत्र में मौजूद विभिन्न समुदायों में अस्थायी समुदाय वाले पारिस्थितिक तंत्र के विभिन्न होने स्थापना होने तक परिवर्तन होता रहता है, जो मुख्यतः जैविक कारकों, जल वायवीय कारकों, मृदीय कारकों तथा अन्य पर्यावरणीय कारकों को क्रियाशीलता के कारण होता है। यह परि, यह परिवर्तन तब तक चलता रहता है जब तक कि जीवों को जीवों का ऐसा वर्ग स्थापित ना हो जाता जो क्षेत्र में सफलतापूर्वक रह सके एवं जनन कर सके। इसे जैविक अनुक्रमण या पारिस्थितिक अनुक्रमण कहते हैं। अनुक्रमण की क्रिया निम्नलिखित चरणों में पूरा होती है। ठीक है, पहले चरण की बात कर ले तो मंडलीकरण। किसी नए क्षेत्र में दूसरे जगहों के प्रवर्तकों जैसे बीज, बीजाणु, प्रजनन संबंधी संरचना के अवगमन को स्थानांतरण करते हैं, जिसके कारण मंडलीकरण की प्रक्रिया होती है। यह अनुक्रमण में होने वाली पहली अवस्था है। दूसरा आस्था आस्थापन। स्थानांतरण के बाद बीज या बीजाणु अंकुरण कर वृद्धि करते हैं एवं एवं स्वयं को वातावरण के अनुकूल बनाते हैं। यह प्रक्रिया जो है आस्थापन कहलाती है। ठीक है, <coughs> तीसरा है समुच्चयन। तो आस्थापन के बाद पौधों में पुष्पन, फल निर्माण एवं बीजों का निर्माण होता है। ये बीज अंकुरित होकर उसी स्थान पर पौधों की संख्या में वृद्धि होते करते रहते हैं, जिससे समष्टियों का समुच्चयन होता रहता है। ठीक है, चौथा है प्रतिस्पर्धा। समुच्चय के फलस्वरूप एक ही जाति के आबादियों आबादियों के बीच एक विभिन्न जातियों के बीच प्रतिस्पर्धा सीमित संसाधन के विभिन्न घटकों के उपयोग उपयोग के लिए होने लगती है। जो जीव प्रतिस्पर्धा में सफल नहीं हो पाते वह धीरे धीरे नष्ट हो जाते हैं। प्रतिक्रिया या निरीक्षण। जीवों के समुदाय एवं उसके वास स्थान पर मौजूद वातावरणीय कारकों के बीच होने वाली क्रियाओं को प्रतिक्रिया कहते हैं। ठीक है, अस्थायीकरण स्टेबलाइजेशन। उपर्युक्त प्रक्रियाओं के कारण होने वाले परिवर्तन से वहाँ पर पूर्व से उपस्थित पौधों का जीवित रहना मुश्किल हो जाता है, अतः वे समाप्त होने लगते हैं एवं उनके स्थान पर नए पौधे आने लगते हैं तथा यह प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक कि उस स्थान पर चरम वनस्पति का विकास नहीं हो जाता। अनुक्रमण का अंत चरम समुदाय स्थायित्व कायम करने को से होता है, जिसे स्थायीकरण कहते हैं। ठीक है, सो थैंक you.